Hey everyone, this side Abhinav. Market में एक मूवी आई है जिसका नाम Adipurush है। यूँ तो इस मूवी को रिलीज हुए दो तीन हफ़्ते हो चुके हैं, पर इस टॉपिक पे बात करनी बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि इस मूवी ने काफ़ी लोगों के सेंटिमेंट्स, लोगों के इमोशंस को बहुत ही बुरे तरीके से हर्ट किया है। इसमें स्टोरी लाइन को बहुत ही बुरे तरीके से बदला गया है, कैरेक्टर्स को बिल्कुल अच्छे तरीके से डिपिक्ट भी नहीं किया गया है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो कोई भी कैरेक्टर बिल्कुल भी रामायण के किसी भी कैरेक्टर के साथ बिल्कुल भी मैच नहीं करता है। अगर इस मूवी के रियल मेन लीड एक्टर की बात की जाए प्रभास, तो प्रभास ना ही श्री राम जैसे लगते हैं, ना ही कृति सेनन माँ सीता जैसी लगती है। अब बात की जाए अगर रावण की, तो रावण बिल्कुल रावण को बिल्कुल एक छपरी वाला लुक दिया गया है। रावण के दस सरों को पांच पांच सरों के दो हॉरिजॉन्टल लाइन में डिवाइड करके दिखाया गया है। मानो ऐसा लग रहा है कि वो रावण ही नहीं है, वो कुछ अलग ही कैरेक्टर हो। अब बात रही हनुमान जी की, तो उनके कैरेक्टर के साथ सबसे बुरे तरीके से छेड़छाड़ की गई है। उन्हें हमेशा अग्रेसिवली दिखाया गया है, वो कभी अब्यूज करते हुए उन्हें दिखाया गया है, जो एग्जैक्टली अपोजिट है उनके कैरेक्टर से। हम हनुमान जी को इस तरीके से भी जानते हैं कि वो प्यार के लिए उन्हें जाना जाता है, उन्हें सम्मान के लिए जाना जाता है, उन्हें राम जी की भक्ति के लिए भी जाना जाता है।
ये मूवी एक ऐसे कंसेप्ट पे आधारित है जिस पे श्योर शॉट सक्सेस तो मिलनी ही थी, but result super duper failure साबित हुई। एक बहुत पॉजिटिव बात थी इस मूवी की, that was कि इसने कहीं ना कहीं राइट विंग और लेफ्ट विंग को यूनाइट कर दिया, क्योंकि हर किसी ने बराबर गाली दी है इस मूवी को और सभी लोगों के बीच में चर्चा सिर्फ एक ही थी, that was Ram ji के एक कैरेक्टर को अच्छे से डिपिक्ट नहीं किया गया है, क्योंकि राम जी बहुत ही पूज्य हैं। In fact this is the first time कि रामानंद सागर जी की रामायण रिलीज हुए पैंतीस साल हो चुकी है और लोग फिर से इसे याद कर रहे हैं, क्योंकि करोड़ों देशवासी जैसे अपने रामायण देखी होगी, पसंद भी की होगी। जिन लोगों ने गलती से Adipurush देख ली भी होगी, वो बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से रामानंद सागर जी की रामायण को याद याद कर रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है कि एक बहुत ही बड़ी big budget pan India movie with pan Indian superstar, big studio, best VFX works in terms of budget, इस मूवी को लोग हिंदुओं और रामायण का अपमान कह रहे हैं और बारंबार याद कर रहे हैं कि अगर वही दूसरी तरफ लाइक लेट नाइनटीन एटीज़ को अगर याद किया जाए आज के वक्त में, तो रामानंद सागर के पास ना तो 600 करोड़ रुपए थे, ना तो टॉप स्टार्स था, ना ही कोई वीएफएक्स या फिर कंप्यूटर एडिटिंग सिस्टम उनके पास था, लेकिन उनके पास थी आस्था और समझ के साथ, डिवोशन चरित्र के साथ उन्होंने रामायण को को रामायण को बनाया।
और उन्होंने तुलसीदास के रामायण को पूरी श्रद्धा के साथ उतारा टीवी पर, छोटे पर्दे पर। रामायण एक ऐसी स्टोरी है, एक ऐसी एपिक है, जिसकी जगह पे करोड़ों लोगों के दिलों में जिस पे थोड़ा सा भी छेड़छाड़ लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि ये उन्हें रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करने जैसा होगा। इसलिए लोगों ने जमकर रामायण, जो पुरानी वाली रामायण थी, रामायण सागर जी की, उसे याद किया, क्योंकि उसमें उन्हें शांति मिलेगी, सरलता मिलेगी, उसमें सारे कैरेक्टर्स में आत्मा मिलेगी आपको। इनफैक्ट जब भी लोग रामायण को छोटे पर्दों पर देखा करते थे तो अपने चप्पल और जूते को उतार कर आया करते थे और टीवी को फूलों से सजा दिया करते थे, क्योंकि लोगों को लगा करता था कि वो किसी टीवी कैरेक्टर्स को नहीं एंजॉय कर रहे हैं या देख नहीं रहे हैं। इनफैक्ट वो सच में रामायण को देख रहे हैं। जनता इतने प्यार से और डिवोशन के साथ रामायण को देखा करती। पर अब क्योंकि ज़माना बदल चुका है, इसलिए इस फिल्म के डायरेक्टर ने और राइटर ओम रावत और मनोज मुंतशिर ने पूरी कंसेप्ट ही चेंज कर दी। ठीक है, अगर आप चाहते तो सिर्फ एक्शन सीन चेंज कर सकते थे, पर स्टोरी लाइन के साथ छेड़छाड़ करना कोई स्मार्ट मूव नहीं था। हाँ, ये स्मार्ट मूव हो सकता था अगर कंट्रोवर्सी कर, क्रिएट करनी थी तो फिर हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो गया आप अपने प्लान के मुताबिक कि कंट्रोवर्सी क्रिएट हो और लोग लोग पिक्चर देखने के लिए आए। मूवी की सिनेमाटोग्राफी हूबहू कॉपीड है लॉर्ड ऑफ द रिंग्स और डीसी मूवीज और एक्शन कॉपीड है स्टार वॉर्स की सीरीज और एवेंजर्स से। ये करने के चक्कर में रामायण की रूह को ही छीन लिया गया है। और फुहड़बाजी के लिए कुछ आजकल के छपरियों वाले dialogues written by Manoj Muntashir Shukla. कपड़े तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की और जलेगी भी तेरे बाप की। कुछ ऐसे छपरियों वाले डायलॉग्स रखे गए और शुक्ला साहब ये डायलॉग्स अपने चप्पल उतार कर अपने ऑफिस में जब वो घुसा करते थे तो अपने चप्पलों को अपने ऑफिस से बाहर उतार कर ये स्क्रिप्ट लिखा करते थे। सोचो अगर ये अगर चप्पलों को पहन कर लिखा होता तो क्या होता। लोग उन पर ऐसे ही नहीं चप्पल हाथों में लेकर उनके पीछे ढूंढ रहे हैं, उनके पीछे दौड़ रहे हैं। कोई भी कैरेक्टर बिल्कुल रामायण के किसी भी कैरेक्टर का फील देने में असक्षम रहती है। अब सवाल ये उठता है कि इस मूवी में जितने भी चरित्र हैं, जितने भी कैरेक्टर्स हैं, उनको इस तरीके से बड़े पर्दे पर क्यों उतारा गया है, क्यों दिखाया गया है? क्या इसमें आज के सोशल नॉर्म्स को दर्शा रहा है तो किस तरह से दर्शा रहा है? एक तरीके से देखा जाए तो आज की जो आज की जो कल्चर है, आज की जो संस्कृति है, उससे ही दिखाया गया है। पर दिखाया तो वही गया है ना जो आज के आम आदमी अपनी ज़िंदगी में जी रहा है।
और पर्दे में उसी ज़िंदगी को दिखाया गया है। और जब पर्दे में हम उसी अपनी ज़िंदगी को देखते हैं, जिसके वजह से हमने बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा है। अगर लैंग्वेज को पकड़ा जाए तो यही भाषा है जो आम तौर पर यूज़ की जाती है किसके द्वारा? लाइक इन्फ्लुएंसर्स इसे यूज़ करते हैं, रोस्टर्स भी इसे यूज़ करते हैं, बिल्कुल निहायती छपरियों वाली भाषा आज के वक्त में यूज़ होती है। और यही भाषा लोग भी बहुत पसंद करते हैं और मेकर्स इसी भाषा को मूवीज़ में डाल दिया गया है। और प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स को ये फील हुआ होगा कि आज की भाषा जो हमने यूज़ की है तो टॉप मूवीज़ तो बिल्कुल हिट होगी। जैसे कि आजकल के इन्फ्लुएंसर्स जब ये लैंग्वेज यूज़ करते हैं तो वो भी हिट हो जाता है। और आज इसमें आज के सोसाइटी की बहुत बड़ी रोल है कि ऐसे मूवीज़ बनने में कैसे बन सकती है ऐसी मूवीज़। क्या आज से 35 साल पहले कोई भी पिक्चर को इस तरीके से बनाया जा सकता था? नहीं, क्योंकि सोसाइटी, सोशल नॉर्म्स, लोगों के बिहेवियर, लैंग्वेज बहुत ही अलग थे। कहीं ना कहीं बिना बोले ही लोगों ने अपनी एक्सेप्टेंस इन मूवी मेकर्स को दे दी थी मूवी बनाने में। और अगर सोसाइटी सच में ऐसी नहीं है तो इस टाइप की मूवीज़ कभी बन ही नहीं सकती थी। जो दिखाया गया है वो बहुत ही गलत था, पर इसकी क्या गारंटी है कि आज से कुछ साल बाद कुछ लोग फिर से आएंगे और किसी एक एपिक को उठाएंगे और उस पर पिक्चर बनाएंगे, और इस बार हो सकता है कि वो इंग्लिश यूज़ कर लें। अगर आगे ऐसा ना हो तो कहीं ना कहीं हमें अपनी सोशल नॉर्म्स में चेंजेस लाने की ज़रूरत पड़ेगी। और ऐसा होने की सबसे बड़ा री, बड़ी रीज़न जो मुझे फील होता है, जो मुझे लगता है, राम जी, सीता माँ के कैरेक्टर्स का मजाक उड़ाया जाना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, और इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट्स और कितने सारे रामलीला जिनमें छोटे-छोटे जगहों पे जितने बहुत सारे रामलीला होते हैं जहाँ पे कैरेक्टर्स को मॉडर्नाइज वे में दिखाया गया है, मॉडर्न मॉडर्नाइज वे में दिखाया जाता भी है आजकल। और जीतता जाता उदाहरण अगर आज के वक्त में देखा जाए तो सिर्फ दो साल पहले आज से एम्स दिल्ली में ऐसे ही रामायण की स्टोरी लाइन और कैरेक्टर्स के साथ छेड़छाड़ किया गया था और बिल्कुल ही एक मॉडर्नाइज वे में उस पूरे रामलीला को दिखाया गया था जो कि बहुत ही प्रॉब्लमेटिक था। ये एक्ट हर तरीके से इनटॉलरेंट था, टॉलरेंट करने लायक ही नहीं था। फॉर एग्जाम्पल आप इस वीडियो को एक बार देखें।
इतनी तरह के तू तू मेरे छोटे भाई लक्ष्मण।
तू चीज बड़ी है मस्त मस्त, तू चीज बड़ी है मस्त। ओ लौंडे, क्या समझता अपने आप को?
राम का छोटा भाई।
जानता नहीं मेरा भाई कौन है? तेरी ये।
प्रॉब्लम आती है अब कि अगर अपनी गलती छोटे-छोटे जगहों पे अपने रामायण देखी होगी, वहाँ पे यही सारी गलतियाँ उन लोगों ने बारंबार की होगी, तो आपने कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली कम्युनिकेट किया है कि आप लोग कुछ भी बना सकते हो, हम कुछ नहीं करने वाले। अब सवाल आप पे बनता है, क्या इन चीज़ों में आपका कोई दोष नहीं है?
Thank you everyone. If you want more amazing content like this, then click subscribe and the bell icon and let's do this together. And do follow me. This is my Instagram handle abhinav1103singh at the rate gmail.com.